जो शक्ति को छुपाता है वो सांप के कांटे के समान होता है, और जो शक्ति से ज्यादा करता है उसकी दशा बिच्छू के काटने वाले के समान होती है। कोई भी कार्य हो, चाहे धर्म का क्यों ना हो, हम लोगों को जैसे कहा जाता है हमारी दो उपवास करने की क्षमता है, हम चार करेंगे तो जैनाचार्य कहेंगे तुम धर्म नहीं कर रहे हो, अधर्म कर रहे हो। अरे मैं कौन सा धर्म कर रहा हूं, मैंने तो चार उपवास ही तो किए हैं, कोई पाप थोड़ी किया है। नहीं, तुम्हारी शक्ति कितनी थी, आज तुमने चार उपवास करके ये शक्ति बना ली कि आज तुम पीछे उठा के नहीं लगा पा रहे हो, आज तुम देख के नहीं चल पा रहे हो, आज तुम भगवान की वंदना नहीं कर पा रहे हो, आज तुम सामायिक के लिए नहीं बैठ पा रहे हो, आज तुम प्रतिक्रमण नहीं कर पा रहे हो, काहे के उपवास है चार? चार उपवास तो इसलिए किए जाते हैं कि हमारी शक्ति बढ़े, और तुमने इतने उपवास कर लिए कि अब ना तो तुम सामायिक कर रहे हो, बैठते बैठते नहीं बन रहा है सामायिक में, प्रतिक्रमण भी नहीं कर रहे, तो अपने छह आवश्यक छोड़ करके और तपस्या की तरफ बढ़ना ये कोई धर्मात्मा का लक्षण नहीं। Jinvani तुरंत नकारती है, मूल छेदो न हवदि, मूल का विच्छेद नहीं होना चाहिए। हम कितनी बड़ी तपस्या करें। हमने एक बार संस्मरण सुनाया था ना कि हमारे पूज्य आचार्य महाराज ने एक बार उपवास किए, नौ उपवास हो चुके।
अच्छा।
हम लोग प्रतिदिन आचार्य महाराज से कहा करते थे, महाराज जी आज उठो, आहार के लिए कमंडल लेके जाते थे। तो आचार्य से कहते नहीं आज हमारा उपवास है, प्रतिदिन। अब नौ उपवास उनके हो चुके, तो हमने कहा दसवां तो आचार्य से करेंगे, अब रिकॉर्ड तो बनाना ही है, दसवां कौन छोड़ेगा। तो हम लोग दसवें उपवास के दिन हम लोगों ने सबने आज अपन को आचार्य से बोलना ही नहीं, कमंडल भी नहीं जाना, क्योंकि महाराज जी दस तो करेंगे कम से कम। तो दसवें उपवास के सुबह हम लोग वंदना करने आचार्य की जाते हैं। हमारे संघ की परंपरा है कि जब आचार्य आहार को नहीं उठते तो हम लोग तो हम लोग कमंडल नहीं ले गए और कहा भी नहीं आज, क्यों क्यों कहना अब एक उपवास रहेगा काय को भी फालतू करे। तो बस आचार्य हम लोग नमस्ते कर, क्यों आज मेरा कमंडल नहीं लाए? तो हमने हम लोगों ने कहा कि आचार्य श्री भूल गए कि दस हो गए होंगे। तो हमने कहा आचार्य श्री आपके नौ ही हुए, अभी एक उपवास बाकी है। तो बोले भाई मैंने कब कहा था कि मैं दस करूंगा? मैंने कहा महाराज जी अब नौ कर लिए तो दस तो और कर लिए, एक और कर लेंगे, दस तो हो जाए पूरे। बोले नहीं कमंडल लाओ। हम लोग तुरंत दौड़ कमंडल ले गए, आहार को उठ गए। बाद में आचार्य श्री पूछे, उनके आचार्य श्री एक उपवास और कर लेते, दस हो जाते, रिकॉर्ड बन जाता। बोले रिकॉर्ड बनाने के लिए उपवास किए क्या?
मैंने क्यों, एक क्यों नहीं आपने किया? बोले, देखो, नौ उपवास तक मेरे आवश्यक में कोई कमी नहीं आ रही थी। बराबर मैं सामायिक कर रहा था, प्रतिक्रमण कर रहा था, चर्या का पालन कर रहा था। आज ये महसूस होने लगा था कि मेरी आवश्यक छूटने वाले हैं। पैरों में कंपन जैसा थोड़ा सा होने लगा और एक घंटे सामायिक बैठने में भी तकलीफ होने लगी कमर में। तो मूल गुण जो हमारे आवश्यक हैं, इनमें प्रमाद आने लगा, इसलिए मैंने एक उपवास छोड़ दिया, करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि शक्ति बढ़ाने के लिए करना है। आचार्य श्री का वो उपदेश हम लोगों के लिए इतना है कि देखो, शक्ति छुपाना नहीं है, शक्ति से ज्यादा करना नहीं। धर्म भी क्यों ना हो, धर्म भी उतना ही करो जिसको करने के बाद आकुलता ना हो, संकलेश ना हो। धर्म से संकलेश थोड़ी होना। और एक व्यक्ति वो है कि उपवास करते ही नहीं है, तो वो भी गलत है। सन उन्नीस सौ बयासी की घटना है। एक महाराज गया, महाराज जी मुझे कल अष्टमी है, उपवास करना है। तो आज कहा, नहीं करना। महाराज जी मेरी कह दिया ना कल का उपवास नहीं करना। दूसरे महाराज आए, उन्होंने सुन लिया कि आज आचार्य श्री उपवास देने के मूड में नहीं है, तो उन्होंने उपवास काय को मांगे, जब आचार्य श्री मना कर रहे हैं, उसने दो बार मांगा तो आचार्य ने कहा नहीं कल उपवास नहीं करना। तो दूसरे महाराज ने मांगा ही नहीं कि आज महाराज नहीं दे रहे। तो जान क्यों, कल अष्टमी है, उपवास नहीं करना क्या? अरे महाराज जी मैंने तो इसलिए मांगा, मैंने वो आचार्य ने कहा तुम्हारे लिए थोड़ी मना किया था, उसके लिए मना किया था। अब देखो, एक साधु को मना कर दिया और एक साधु को कह कर दे रहे कल अष्टमी उपवास नहीं करना, क्योंकि उस साधु को इसलिए मना कर दिया क्योंकि दो तीन दिन से अंतराय चल रहे थे, फिर भी कर रहा है, तुम्हारे थोड़ी अंतराय चल रहे थे। तो ये है हमारा Jain दर्शन। इसलिए हमेशा अपनी शक्ति को विचार करने करोगे तो विल पावर हमेशा बढ़ता रहेगा।